जी हाँ, आप देख रहे हो रोहिलॉजी। और जैसा कि हम सीरीज़ चला रहे थे उसमें पहले मैंने एम टी यू सत्तर उनतीस का वीडियो डाला है कि एम टी यू सत्तर उनतीस की खेती कैसे करें, और हमारे साथ एक एक्सपर्ट किसान भी जुड़े हुए थे। अगर उस वीडियो को आप देखना चाहते हैं तो आई बटन पे आपको लिंक मिलेगा, आप उसको देख सकते हैं। आज हम लोग बात करने करेंगे SWARNA SUB 1 की। SWARNA SUB 1 एक बहुत ही अच्छी वैरायटी है और इसका कल्टीवेशन ऑल ओवर बिहार में बहुत जगह पे होता है। खास करके एक बिहार के एक अच्छे प्लॉट पे पहुँचे हुए हैं और हमारे साथ बहुत ही प्रोग्रेसिव farmer जुड़े हुए हैं जिन्होंने करीब एक सौ, डेढ़ सौ से दो सौ बीघा के बीच में खेती की हुई है SWARNA SUB 1 की। तो इसमें आज हम लोग देखेंगे कि SWARNA SUB 1 ki kheti कैसे करें और बाकी प्रजाति जो है धान की उसकी तुलना में इसका क्या परफॉर्मेंस है, क्या इसका दरमन है और क्या समस्याएं आती है। तो इस पे आज विषय करें, इस विषय पे आज चर्चा करेंगे। तो आइए आज आपको मिलवाते हैं हम हमारे किसान से। स्वागत है आपका। आप सबसे पहले हमको थोड़ा सा ये बताइए कि SWARNA SUB 1 की जो हम लोग खेती करते हैं, जैसे कि आपने खेती किया, आप कितने सालों से इसकी खेती कर रहे हैं?
2009 से इसका खेती हम कर रहे हैं।
अच्छा, 2009 से खेती कर रहे हैं।
जी।
तो SWARNA SUB 1 ki kheti करने में आपको क्या सुविधाएं समझ में आई?
एक तो इसमें फर्टिलाइज़र कम लग रहा है और उससे 10 दिन पहले में फसल तैयार हो जाता है और 70 से 80 क्विंटल प्रति हेक्टेयर इसका उत्पादन है।
जी। उत्पादन है।
गेहूं का यील्ड भी बहुत ज़्यादा इसमें आता है, 2 से 3 क्विंटल प्रति बीघा गेहूं बढ़ जाता है इसमें।
अच्छा।
और इसका जो जड़ है नीचे का वो बहुत कम है, एम टी यू सत्तर उनतीस के मुकाबले इसका जड़ कम है, इसलिए वो मिट्टी का शोषण बहुत कम करता है ये SWARNA SUB 1, इसलिए इसमें गेहूं का उत्पादन अच्छा होता है।
अच्छा।
उससे 10 दिन पहले पक करके तैयार भी हो जाता है एम टी यू सत्तर उनतीस से। और खाने पीने में भी ये बहुत अच्छा है, कुटाई करने में भी बहुत अच्छा है, फर्टिलाइज़र बहुत कम लगता है, रोग भी उसके अपेक्षा कम लगता है।
अच्छा,
हर चीज़ के मामले में ये अच्छा है SWARNA SUB 1। हम 2009 से इसका खेती कर रहे हैं लगातार।
चलिए बहुत अच्छी बात है। अब अगला मेरा प्रश्न ये है कि इसकी बिचड़े की रुपाई, क्योंकि हम लोग बात करेंगे पूरा बिचड़ा से लेके इसको काटने तक की, तो बिचड़े की रुपाई इसकी कब करते हैं, बिचड़ा कब लगाते हैं? मतलब एम टी यू सत्तर उनतीस से पहले लगाते हैं या उसी समय लगाते हैं?
साथ में ही लगाते हैं, लेकिन ये 10 दिन पहले तैयार हो जाता है।
अच्छा, इसका बिचड़ा जो है वो दस दिन पहले ही तैयार हो जाता है एम टी यू सत्तर उनतीस की तुलना में।
बिजड़ा नहीं, फसल पहले तैयार हो जाती है।
अच्छा, फसल तैयार हो जाती है पहले।
हाँ।
बिचड़ा इसका, तो बिचड़ा कितना दिन में तैयार हो जाता है?
एक साथ ही डालते हैं। बिचड़ा 20 से 25 दिन में तैयार हो जाता है।
अच्छा, बीस दिन से पच्चीस दिन में तैयार हो जाता है। फिर उसके बाद बिचड़ा अगर आप फिर खेत में वापस फिर ट्रांसप्लांट करके लगाते हैं तो उस समय किस तरह का आपको कीटनाशक या फंजीसाइड वगैरह डालने की आवश्यकता पड़ती है?
वहीं प्रेटिलाक्लोर डालते हैं घास के लिए और 20 किलो डीएपी प्रति बीघा के हिसाब से डालते हैं।
अच्छा, तो वीडीसाइड के लिए प्रेटिलाक्लोर, आपको पता होगा प्रेटिलाक्लोर डाला जाता है वीडीसाइड के लिए। वो प्री इमरजेंस हर्बिसाइड है। किसी भी हर्बिसाइड या किसी भी हर्बिसाइड को अगर आप लेना चाहते हैं तो सबसे ज़्यादा प्रीफर कीजिएगा तो प्रेटिलाक्लोर। चलिए उसके बाद फिर बिचड़ा लगाने के बाद इसका पहला जो रेड़ा जो फूटना शुरू होता है वो कब होता है, कितने दिनों के बाद?
ये रेड़ा मान के चलिए कि सौ दिन के बाद से गोली आने लगता है, सौ दिन के बाद। और हम्म, और वहीं तीस से पैंतीस दिन में अपना फुटाव हो जाता है इसका।
सौ दिन के बाद गोली आने लगता है। चलिए बहुत अच्छी बात है। उसके और प्रोग्रेसिव farmer जुड़े हुए हैं नीरज राय जी। नीरज राय जी बहुत बहुत स्वागत है आपका। आप इतना बताइए कि इसकी मैच्योरिटी क्या है, कितने दिन में काटते हैं?
वहीं 150 दिन 145 से 50 दिन।
अच्छा, 150 दिन में काट देते हैं। और रोग के विषय में अगर बात करना चाहें कि SWARNA SUB 1 में रोग लगने की जो प्रवृत्ति है, रोग ज़्यादा लगता है या रोग कम लगता है इस विषय में?
ये मध्यम है, रोग में मध्यम है, लगता है, ऐसा नहीं है कि नहीं लगता है, लेकिन सत्तर उनतीस के कंपेरिजन कीजिएगा तो उससे कम लगता है।
अच्छा अच्छा।
हम्म।
अगर पानी की बात करें, मतलब अगर इसको प्रॉपर पानी की सुविधा हो तब इसका यील्ड कितना अच्छा जाता है, और अगर इसमें कुछ कम भी पानी मिले, अगर पानी के विषय में।
देखिए पानी पानी के विषय में इस का ये है कि अगर बाढ़ से डूब भी जाए तो सत्तर उनतीस जो है वो, वो बर्बाद हो जाती है, लेकिन ये बच जाता है, बच जाता है।
अच्छा। अच्छा, ये बच जाएगा, इसमें यही खासियत है।
हाँ, और इसमें जिसे एकदम गल जाता है, एक एक रह जाता है, और पानी निकलने के बाद में इसमें पूरे कल्ले आ जाते हैं। ये खासियत है जो कि सत्तर उनतीस में नहीं है।
अच्छा, ये खासियत है इसकी SWARNA SUB 1 की।
हाँ, ये अंतर, हाँ, SWARNA SUB 1 की है,
ये इसी के लिए मशहूर है।
और खाद इसमें आपको ज़्यादा डालना पड़ता है या कम?
इसी के लिए ही मैं नहीं, सत्तर उनतीस से कम डालते हैं हम लोग।
कम डालते हैं।
हाँ,
खाद में क्या क्या डालते हैं प्रति बीघा, उसका डोज थोड़ा बताइएगा
बताएंगे, बताओ।
विकास जी।
वहीं शुरुआत में लेव में डीएपी बीस के जी डालते हैं और रोपाई करके उसके बाद पंद्रह दिन के बाद घास वास जो होता है निकाल करके फिर वहीं बीस के जी डीएपी, दस के जी पोटास, दस के जी यूरिया, बस यही तीन चीज़ डालते हैं।
अच्छा। निकाई गुड़ाई की अगर बात करें तो इसमें जैसे कि जितने भी खरपतवार की बात की जाए, कुछ धान या कुछ क्रॉप ऐसे होते हैं जिसमें खरपतवार ज़्यादा आता है, तो उसके तुलना में अगर इसकी बात करें तो इसमें खरपतवार का समस्या किस प्रकार है?
जी। नहीं, खरपतवार फसल से लेना देना नहीं है, वो उस टाइम पानी कैसा है नहीं है, पानी नहीं रहेगा तो खरपतवार आएगा।
जी
अगर लगातार तीन दिन तक प-, पानी रहेगा खेत में तो नहीं आएगा खरपतवार।
बिल्कुल सही बात है
अगर आ भी जाता है तो बीडी बीडीसाइड ग्रुप का दवा हम लोग ऊपर से डाल देते हैं, वो धान बच जाता है, बाकी पौधा जल जाता है।
जी। बहुत सारे किसानों को ये लगता है कि बीज जो हमको मिला है उससे हो सकता है कि खरपतवार ज़्यादा आता है, तो मतलब आपके हिसाब से खरपतवार का बीज से या धान से जो क्रॉप हम लोग लगा रहे हैं उससे कोई लेना देना नहीं है।
सर नहीं, कोई लेना देना, वो तो दिख रहा है कि इसमें है कि नहीं है।
तो खरपतवार का अटैक सबसे ज़्यादा जो होता है किसी किसी प्लॉट में वो किस कारण हो, कारण क्या होता
हम्म, वो खेत तैयार करने के टाइम में पानी कम बेसी होना, रोपाई के बाद एक हफ्ता पानी न रहना, हवा लग जाना, उसमें मिट्टी नहीं सड़ पाता है, घास का जल्दी से जल्दी निकल जाता है।
है? अच्छा, चलिए ये महत्वपूर्ण जानकारी है, किसान भाइयों को ये जानने में ज़्यादा सुविधा होगा कि खरपतवार का जो समस्या है, बहुत सारे लोगों को लगता है कि ये मेरा जो सीड है या इसके वजह से हो रहा है, तो ये समस्या इसमें नहीं है।
जी। हम्म। नहीं नहीं, ये एक हफ्ता पानी अगर रेगुलर रखेंगे दस दिन तक, एक हफ्ता तक, तो पानी खरपतवार नहीं आएगा।
अब दरमन की बात कर लेते हैं, क्योंकि दरमन सबसे ज़्यादा मायने रखता है,
दर मन वही है, मान करके चलिए कि सत्तर से अस्सी क्विंटल प्रति हेक्टेयर है।
दे देगा।
जी।
बाकी की तुलना में अगर SWARNA SUB 1 की बात करें तो किसानों के लिए ये लगाना फ़ायदेमंद होगा?
एकदम फायदेमंद है।
बिल्कुल फ़ायदेमंद होगा।
बिल्कुल, हम दस साल से लगातार लगा रहे हैं, हमारा पूरा गांव ही लगाता है
अच्छा, आप दस साल जी, ये पूरा प्लॉट आप देख सकते हैं, ये पूरा प्लॉट जो दिख रहा है वो पूरा SWARNA SUB 1 का प्लॉट लगा हुआ है।
पूरा ये
पूरे खेत में आपको SWARNA SUB 1 दिखेगा और इसका बहुत ज़्यादा मात्रा में लोग खेती करते हैं यहाँ, क्योंकि इसका जो परफॉर्मेंस है वो बहुत अच्छा है। दरमन भी जैसा इन्होंने बताया और बहुत अच्छा दरमन है। तो ये कटेगी कब?
ये कट जाएगी बीस नवंबर को।
अच्छा, बीस नवंबर तक कट जाएगी।
जी।
तो
पाँच जून को इसका बिया डाले थे।
ओवरऑल अगर आप इसका रेटिंग देना चाहेंगे पाँच में से तो कितना दीजिएगा?
इसको पाँच में से पाँच दे देंगे रेटिंग।
फाइव रेटिंग है।
पाँच में से पाँच दीजिएगा SWARNA SUB 1 को।
जी जी।
हाँ रेटिंग बढ़िया
चलिए, बहुत अच्छी बात है।
रेटिंग बढ़िया नहीं देता तो ग्यारह।
तो हमारे साथ दो ऐसे प्रोग्रेसिव farmer जुड़े हुए हैं जो पिछले दस सालों से SWARNA SUB 1 ki kheti कर रहे हैं, विकास जी और नीरज जी। बहुत बहुत स्वागत रहा आप लोगों का और बहुत बहुत धन्यवाद आपका कि आपने इतना अच्छा जानकारी दी हमारे किसान भाइयों को। बहुत सारे किसान जो इससे जुड़ी और भी जानकारी लेना चाहते हैं तो कृपया कमेंट सेक्शन में हमसे पूछ सकते हैं, उसका तुरंत ही आपको रिप्लाई मिल जाएगा। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं किसी अगले वैरायटी के साथ किसी अगले वीडियो में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए और कोरोना से बचिए। Bye bye.